वाह भाई वाह के सारे दर्शकों को मेरा नमस्कार और मेरा नमस्कार आपको सर। कविता का इतना लोकप्रिय कार्यक्रम, इतना सुंदर मंच सजाने के लिए आपका पुनः एक बार दिल से धन्यवाद। आज मैं एक ऐसे विषय पर कविता करना चाहता हूं जो खुद भी चर्चित है और दूसरों को भी चर्चा में रखता है।
अच्छा।
मीडिया।
हम्म।
मीडिया में क्या हो रहा है? एक शब्द चित्र बनाता हूं। एक आदमी नारियल के पेड़ के नीचे खड़ा है, नारियल उसके सिर पे गिरा।
हम्म।
वहां एक रिपोर्टर खड़ा था, वो उसके पास पहुंचा और यहां से कविता प्रारंभ।
मतलब इलेक्ट्रॉनिक मीडिया।
Electronic media. ये नारियल अभी अभी आपके सिर पे गिरा, आपको कैसा लग रहा है?
बहुत अच्छे।
ये नारियल अभी अभी आपके सिर पे गिरा, आपको कैसा लग रहा है? उसने वही नारियल रिपोर्टर के सिर पे मारा, बोला बिल्कुल ऐसा लग रहा है। रिपोर्टर ने अपना माथा खुजाते हुए कहा, ये तो नारियल का मिसयूज है। उधर स्टूडियो में एंकर चिल्लाया, एक नारियल ने दो लोगों का सिर ब्रेक किया, ये तो ब्रेकिंग न्यूज है।
बहुत अच्छे।
और इसी विषय पर बात आज डिबेट पर होगी।
हम्म।
चर्चा खोपड़ी की सहिष्णुता और नारियल के वेट पर होगी।
वाह वाह, खोपड़ी की सहिष्णुता, वाह।
फिर एंकर ने चार लोगों का परिचय कराया। चर्चा शुरू होते ही पहले को चुप किया, दूसरे को हड़काया, तीसरे पर लगातार 10 मिनट तक बरसता रहा और उधर मुंह ताकता चौथा विशेषज्ञ बेचारा एक लाइन बोलने के लिए तरसता रहा।
हम्म। वाह।
तभी एंकर ने उससे प्रश्न किया कि नारियल के इतिहास, भूगोल के साथ साथ वैज्ञानिक महत्व बताइए, मुझे ब्रेक लेना है, 30 सेकंड में समझाइए।
हाँ।
अच्छा, शुरू शुरू में तो लगा नहीं था कि एंकर गुस्से से चीख कर गला फाड़ने लगेगा। एक पल तो ऐसा लगा अभी स्क्रीन से निकलेगा और मारने लगेगा।
हाँ।
कभी कभी बहस विषय की सीमा से पार हो जाती है और एक आधा एंकर को देख के ऐसा लगता है जैसे उन पे माता सवार हो जाती है।
हम्म। बहुत बढ़िया।
लेकिन मीडिया के इस ग्लैमर में सच्चाई नाकाबिले गौर होती जा रही है।
आहा,
जिसे विश्वसनीयता का दौर होना चाहिए था, हम हैं सबसे आगे की दौड़ होती जा रही है।
Kya baat hai, Kya baat hai, वाह।
हम हैं सबसे आगे की दौड़ होती जा रही है। समाचार पहले पहुंचता था, अब बिकता है।
Kya baat hai.
और असल दुख तो तब होता है जब लोकतंत्र का ये चौथा खंभा किसी ओर झुका हुआ दिखता है, किसी ओर झुका हुआ दिखता है।
हाय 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 हाय, क्या बात है विनीत, वाह वाह वाह, बहुत अच्छा।
और सर, प्रेम प्यार के विषय पर बहुत लिखा गया, बहुत लोगों ने तरह तरह की बातें की। मैंने एक रिसर्च की है कि प्रेम के 3 चरण होते हैं, 3 स्टेजेस ऑफ लव।
अच्छा, हाँ,
पहला, जब ये प्यार होता है, लव एट फर्स्ट साइट। दूसरा, जब ये प्यार बिल्कुल अपने पीक पे होता है। और तीसरा, जब इसे उतारा जाता है। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत शुक्रिया।
वाह वाह, बहुत बढ़िया विनीत, बहुत बढ़िया विनीत, बहुत अच्छे। जरूरी है। ऐसा लगा विनीत जम ही गए वहां, हिल ही नहीं रहे थे। मीडिया की बात कर रहे थे। मीडिया इलेक्ट्रॉनिक होता है, प्रिंट होता है, आजकल मीडिया ऐसा हो गया, सवाल भी ऐसे करते हैं। कई लोग मीडिया से परेशान भी होते हैं। एक आदमी है, भाई साहब अखबार की नौकरी छोड़ रहा हूँ। ये तो अच्छी भली नौकरी है, क्यों छोड़? नहीं, इतनी सर्दी में कौन बांटे सुबह सुबह।
वाह भाई वाह के सभी दर्शकों को नमस्कार करता हूँ और शैलेश दादा आपका विशेष आभार। और कुछ एक मुक्तक कविता के अलग अलग रंग से आप लोगों के मुक्तकों से जोड़ता हूँ।
सुना है शशांक?
अच्छा करेगा काम तो जन्नत में जाएगा, अच्छा करेगा काम तो जन्नत में जाएगा, होगा बुरा जो शख्स अदालत में जाएगा, और झूठ बोलने का सलीका जिसे आ जाए, ये तय है वो इंसान सियासत में जाएगा, ये तय है वो इंसान सियासत में जाएगा, ये तय है वो इंसान सियासत में जाएगा।
हाँ, हाय हाय, वाह, सियासत में जाएगा।
भारतीय संस्कृति इतनी पुरानी है, इतने आक्रांता इस पर आए, लेकिन कभी बदली नहीं। क्यों? डूब कर भी हम उभरना जानते हैं और गिरकर भी संभलना जानते हैं।
आहा,
डूब कर भी हम उभरना जानते हैं और गिरकर भी संभलना जानते हैं। रोशनी है इसलिए अब तक चिरागों में हम हवा का रुख बदलना जानते हैं, कि हम हवा का रुख बदलना जानते हैं।
बदलना जानते हैं, वाह।
कैसी संस्कृति है हमारी जिस पे हमें गर्व है। संस्कृति का एक मुक्तक आप लोगों को देता हूँ।
हाँ,
दुनिया में वफाओं का सिला कौन करेगा,
आहा, दुनिया में भावों का सिला कौन करेगा?
दुनिया में वफाओं का सिला कौन करेगा, दुखते हुए जख्मों की दवा कौन करेगा, दुनिया में वफाओं का सिला कौन करेगा, दुखते हुए जख्मों की दवा कौन करेगा।
कौन करेगा?
ख्वाहिश है मेरी मेरे सलामत रहे दुश्मन, वरना मेरे जीने की दुआ कौन करेगा।
दुआ कौन करेगा? हाय हाय, Kya baat hai शशांक, वाह
खोई हुई चीजों को यादों में पास रखता हूँ, मैं अपने किरदार में सब कुछ ही खास रखता हूँ।
Kya baat hai.
खोई हुई चीजों को यादों में पास रखता हूँ, मैं अपने किरदार में सब कुछ ही खास रखता हूँ। इसलिए तो नहीं बनती मेरी समंदर से, वो गुरूर रखता है तो मैं भी प्यास रखता हूँ।
प्यास रखता हाय हाय, वाह वाह शशांक वाह।
पंक्तियां आप लोगों को देता हूँ कि दिल के बहलाने को हम लोग हैं कौन, दिल के बहलाने को फुर्सत में याद आते हैं, दिल के बहलाने को फुर्सत में याद आते हैं।
आहा
हम वो गुल हैं जो मोहब्बत में याद आते हैं।
आहा
तुम जो चाहो तो घर के खिलौनों से पूछ लेना कभी, हम वो बच्चे हैं जो शरारत में याद आते हैं।
हाय हाय, वाह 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 वाह
दुआ हो बद्दुआ सब कुछ सलीके से उठाता हूँ, मैं खुल करके परिंदों की तरह उड़ना सिखाता हूँ।
वाह
तुम्हें है ये घमंड तारो कि है रोशन जहां तुमसे, मैं जुगनू हूँ अंधेरी रात में रास्ता दिखाता हूँ।
हाय हाय, वाह वाह शशांक, बहुत बढ़िया, Kya baat hai, Kya baat hai शशांक।
कि मैं जुगनू हूँ अंधेरी रात में रास्ता दिखाता हूँ।
मुझे बड़ी खुशी है कि मुझे मेरा शशांक जैसा अनुज है, छोटा भाई है और बहुत मोहब्बत करता है। ये परंपराएं हैं देखिए हमारे कविता परिवार की। मैं नीरज जी के पांव छूता रहा, शशांक मेरे पांव छूते हैं। ये जो परंपराएं हैं चलती रहनी चाहिए।